आप लो गाईज आज के जुम सेशन में आप लोगों का देल से स्वागत है आज का सेशन फुल फुल टेक्निकल सेशन होने वाला है और उमीद है कि आज जितने भी ऐसे पॉसन जो की ने एसोसीट हुए हैं जिनको की कई तरीके का जो है न दिकते आ रही हैं चाहे वो बॉलेट को यूज करने में स्टेकिंग करने में यूएस्टी बाई करने में या बिड लगाने में यूबिट मार्केट यूज करने में यूबिट कार्ट यूज करने में यूज करने में के session में हम लोगों का कोशिश होगा कि हर एक questions और confusion को clear करी जाए process क्या है साले सारे platforms को use करने का वो सारी चीजे जो है न बताई जाएंगे अभी almost 4900 people's June session के अंदर इंटर कर चुके हैं hopefully कि अगले एक से दो मिनट के अंदर वो 5000 क्रॉस हो चुके होंगे जैसा कि अभी मैं देख पा रहा हूं कि almost 5000 पोसन इस session के अंदर आ चुके हैं और अब ज्यादा time ना लेते हुए मैं आपको एक overview देना चाहूंगा अभी हमारे साथ जोएन है नीदी में और हमारे साथ जोएन है प्राग सर इनके साथ साथ ब्रिज सर भी इस session के last में उमीद है कि अगले मतलब 5 मिनट के लिए 7 मिनट के लिए 10 मिनट के लिए अपना time दे पाएंगे सो मैं आप लोगों से request करूँगा कि इन session को आप miss ना करना और इन session के last तक आप बने रहना जिनसे की हो सकता है कि आप हो सकते हैं कि experience person हो रैट लेकिन कई बार होते हैं क्या कि आप से जब downline technical questions करते हैं तो उस जगा आप पस जाते हो तो यहाँ पे हर एक चीजों को बहुत अच्छी तरीके से बताई जाएंगी और उनको explain करा जाएगा सेशन को सुबात हम करते हैं और अगले एक घंटे के लिए यह सेशन है और एक घंटे के लिए मैं आप लोगों का वक्त मांग रहा हूं जिनसे की आप technically a strong बने और मैं जानना चाहूंगा कि मेरी wise pro पर जा पा रही है नदी मैम अगर आप बता पाएं तो जरूर बताएं मैं अजी हर्शा बिद्कुल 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 थैंक यू मैम ओके मिटिंग की सुरुवात करते हैं और eyes की मिटिंग की जो सुरुवात हम कर रहे हैं सबसे पहले हम ये करने वाले हैं कि आप जो भी decentralized wallet का यूज़ कर रहे हैं हो सकते हैं कि आप token pocket यूज़ कर रहे हो हो सकते हैं कि आप metamask यूज़ कर रहे हो हो सकते हैं, आप trust wallet यूज़ कर रहे हो, अत्वा staple यूज़ कर रहे हो, जिस भी तरीके के wallet आप यूज़ करते हैं, सारी wallet का जो methods है, create का methods आप कहे लिए उसे, या तो फिर wallet बनाने की methods कहे लिए, सारी wallet का जो methods है, वो adjectives सेम है, ठीक है, सबसे पहले, क्योंकि अभी मैं system पे हू तो मैं आपको metamask ही बता पाऊंगा, जैसा कि अभी आप देख पा रहे होंगे, कि मेरा wallet already created है, मैं ये assume करके चल रहा हूँ, कि आपको wallet create करने की ये आता होगा, अगर नहीं आता है और phone के उपर हैं आप, तो आप Google Play Store से, अगर आप Android यूज़ करते हैं, मैं हमेशा suggest करता लोगों को कि आप जो यूज़ करें, वो यूज़ करें metamask, चाहे आप iPhone user हो, चाही आप Android user हो, जो भी आप यूज़ करें, जब भी आप यूज़ करें, वो metamask ही आप यूज़ करें, और metamask जैसे ही आप download करते हैं, open करने के बाद, वहाँ पे आपको create a new wallet का options आचा है, उ पिर आपको phrase आएंगे, उस phrase को आप कहीं पर link करके रख लेंगे, अपसा save करके रख लेंगे, और उनके बाद आप same phrase, same pattern में आप जब डालते हैं, तो आपकी account metamask के उपर create हो जाती है, इस तरीके से आपको metamask बनाने होते हैं, और metamask बनाने में कहीं कोई rocket sign use करने की need नह लेकिन जब भी पहली बार आप use करते हैं दोस्तों, तो आपको by default metamask ethereum mannet open करके देता है, ठीक है, ethereum mannet open करके देता है, ठीक है, तो यहाँ पे हमें क्या करने होते हैं, यहाँ पे हमें सबसे पहले आपको खुद की blockchain add करने होती हैं, चाहे आप कोई भी wallet use करें, वहाँ पे आप अपनी blockchain को add करेंगे, आपकी blockchain का add का जो methods है, वह बहुत ही असान है, अभी chat के अंदर हम आप लोगों के साथ RPC share कर रहे हैं, and chain ID share कर रहे हैं, उनके साथ-साथ हम आपको share करेंगे, और वो share करेंगे, यूविट का contract guys, आप लोगों के साथ चला गया, जब भी आप पहली बार create करते हैं, तो आपको इस तरीके का interface दिखता है, चाहे आप application को use करें, चाहे आप extension को use करें, इसी तरीके का दिखेगा आपको, आप लोगों के साथ share हमने कर दिया, जब भी आप add करेंगे, उपर मे mannet आपको दिखेगा, उसके उपर आप click करेंगे, सबसे नीचे यहाँ पर आपको दिख रहा होगा add network, इसके उपर आपको click करना होता है, यहाँ पर आपको कुछ predefined, पहले से कुछ ऐसे mannet दिखेंगे, जो कि आप simply add के उपर click करेंगे, और ये add हो जाएगा, लेकिन क्योंक smart chain डालता हूँ, RPC, RPC जो अभी हमने copy करा था, वो RPC डालेंगे, chain ID, अपना जो chain ID है, वो switch करते हैं, next करेंगे, import करेंगे, जैसे ही आप import करते हैं, तो आपके पास जितनी ubit है, वो दिखने start हो जाते हैं, तो इस तरीके से दोस्तों, आप blockchain को add कर पाएंगे metamask के अंदर, और मैं आपको बताते हुए happy feel कर रहा हूँ, कि metamask के अंदर blockchain add करना कितना ज़्यादा असान है, वो मैं आपके साथ अभी share करने वाला हूँ, ठीक है, ये तो एक method हमने आपके साथ share कर दिया, कि manually किस तरीक पादा असान है, वो आप simply application use कर रहा है, application के browser में जाना है, metamask के browser में, और वहाँ पर search करना है, ubit scan.io, जैसे ही आप ubit scan.io search करते हैं, कुछ इस तरीके का आपको interface दिखना start हो जाता है, अब ubit scan में भी लोगों को काफी confusion है, जब भी लोग ideas लगाते हैं, तो वो पूछते है has कहां से देखी जाती हैं, block क्या होते हैं, वो चीज़े भी हम discuss करेंगे, ठेक है, सारी चीज़ें discuss करने का मतलब है, ubit scan के भी कुछ चीज़ों को discuss करी जाए, लेकिन अभी जो हमारा focus है, वो यह है कि आप ubit smart chain को कैसे add करेंगे metamask के अंदर, सब से footer में चले जाएंगे द metamask का pop-up खुल जाएगा, चाहिए वो mobile के अंदर हो, चाहिए वो laptop के अंदर हो, जैसे ही pop-up आपको खुलता है, approve के उपरा, इस तरीके से आपको मूतली आप add कर पाएंगे, तो यह एक methods हमने आपके साथ share करा, और same methods को आप follow कर पाएंगे कर दो जाएंगे कर दो कर दो जाएंगे झाल कर दो कर दो कर दो एफ दो, जो कर दो कर दो हूँ अजयाओ कर दो गाज़ रदा कर दो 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 आवत्तli वश्ड़कराइब कोखिए इपार Catalina कर दो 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 तो झाल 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 झाल